नमस्कार, सुप्रभात। भाग्यचक्र देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूँ कीर्ति कंसल। आज क्या कहता है आपका भाग्य, आपका सितारा, ये जानेंगे। भाग्यचक्र में अब वक्त हो चला है स्टूडियो में मौजूद हमारे खास मेहमान से आपका परिचय कराने का। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे खास मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं अंजू वत्स जी, फेमस ज्योतिष आचार्य हैं और आज बताएंगे सबसे पहले क्या कुछ है आज का पंचांग, उसके बाद क्या कहती है आपकी राशि और उसके बाद आज की विशेष सलाह।
जी नमस्कार।
ये जो कार्यक्रम आपके लिए बेहद ही खास है, कॉपी पेन लेकर के शुरू में ही बैठ जाइएगा। जो भी आपके लिए पॉइंट्स आपको बताए जाएंगे उन्हें जरूर नोट कीजिएगा। और इसी के साथ एक जरूरी सूचना कार्यक्रम की शुरुआत में ही आपको ये दे देते हैं कि नंबर लगातार TV स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, नंबरों के जरिए इस कार्यक्रम में जरूर जुड़िएगा। जो भी समस्या आपको आ रही है वो जरूर अंजू वत्स जी से पूछेगा, उन समस्याओं का समाधान भी आपको दिया जाएगा। कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं अंजू वत्स जी और सबसे पहले जान लेते हैं कि क्या कहता है आज का पंचांग।
जी आज का पंचांग तारीख 16 जनवरी 2019, दिन बुधवार, महीना पौष, विक्रम संवत 2075, ऋतु हेमंत, आयन उत्तरायण, तिथि दशमी है, पक्ष शुक्ल पक्ष, नक्षत्र भरणी, सूर्य मकर राशि में, चंद्रमा मेष राशि में। आज का राहु काल 12 बजे से डेढ़ बजे तक।
आज का राहु काल बता दिया गया है 12 बजे से 1:30 बजे तक रहने वाला है। सूर्य किस स्थिति में रहने वाला है, चंद्रमा किस स्थिति में रहने वाले, जितने भी दर्शक के कार्यक्रम देखते हैं जो सुनना पसंद करते हैं पंचांग, उनके लिए हम हर रोज बताते हैं कि आज का पंचांग क्या रहने वाला है। अब कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं आज की राशियों से। जितने भी लोग देख रहे हैं जिन्हें अपनी राशि के बारे में पता है वो जरूर ध्यान से सुनिएगा कि आज उनकी राशि में क्या कुछ रहने वाला है। सबसे पहले राशि मेष राशि की बात करते हैं।
जी
मेष राशि वालों के लिए आज का दिन ये क्या कहता है?
जी मेष राशि, आज शेयर मार्केट जैसे कामों से अनुकूल लाभ होगा। बेरोजगारी के प्रयास सफल रहेंगे। यात्रा लाभदायक रहेगी। भेंट और उपहार की प्राप्ति होगी। कोई बड़ी समस्या का हल आसानी से मिल जाएगा। समय अनुकूल है। स्वास्थ्य थोड़ा सा कमजोर रह सकता है। वाणी पर नियंत्रण रखें। कीमती वस्तुएं संभाल कर रखें।
तो मेष राशि वालों के लिए एक जरूरी सलाह दी गई है कि वाणी पर नियंत्रण रखना चाहिए उन्हें आज के दिन, क्योंकि वाणी ही है जो काम को बिगाड़ भी देती है और वाणी ही है जो काम को बना भी देती है। यानी कि आज, आज नहीं, वैसे हमेशा ही मीठी वाणी बोलनी होगी, लेकिन आज जो है आपको अपनी वाणी पर थोड़ा संयम रखना होगा। इसी के साथ कीमती वस्तुओं को आज थोड़ा सा संभाल कर रखें। जो भी आपके घर में गोल्ड है या फिर चांदी है उन्हें ध्यान से रखिएगा, सिल्वर को ध्यान से रखिएगा।
तो जितने भी कीमती वस्तुएं हैं, पैसों को भी आप ध्यान से रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, जान लेते हैं कि वृष राशि वालों के लिए आज का दिन क्या कहता है।
जी। वृष राशि, आज आप किसी विवाद को बढ़ावा ना दें। फालतू खर्च हो सकता है। अपेक्षाकृत कार्यों में विलंब दिखाई देता है। लेन देन में जल्दबाजी ना करें। किसी व्यक्ति के बहकावे में भी ना आए। परिवार के किसी व्यक्ति के स्वास्थ्य पर ध्यान धन खर्च हो सकता है। चिंता और तनाव रहेगा। जल्दबाजी ना करें किसी कार्य के लिए।
तो वृष राशि वालों के लिए भी विशेष सलाह यही दी जा रही है कि चिंता और तनाव बढ़ सकता है, ऐसे में आपको जल्दबाजी नहीं करनी है, रुकना होगा, पूरी बात को समझना होगा और समझ करके उसके ऊपर रिएक्ट करना होगा, तभी आज के दिन आज आप विवादों से बच सकते हैं। अगर आपको विवाद से बचना है तो सोच समझ करके आपको चलना होगा, हर कार्य को ध्यान पूर्वक करना होगा, संभल करके आपको चलना होगा। इसके अलावा ये जो पूरा दिन है आपके फेवर में है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं मिथुन राशि वालों की।
जी, मिथुन राशि, आज की यात्रा लाभदायक रहेगी। रुका हुआ धन प्राप्त हो सकता है। आय में वृद्धि होगी। कारोबार में शेयर मार्केट जैसे में लाभ होने की संभावनाएं दिखाई देती हैं। व्यापार ठीक चलेगा। समय की अनुकूलता का लाभ लें। विरोधी सक्रिय रहेंगे।
तो मिथुन राशि वाले अगर आज कहीं घूमने फिरने जाते हैं तो उनकी यात्रा जो है वो सफल होगी। इसके साथ ही एक और अच्छा अच्छी बात या फिर एक शुभ संकेत ये कि जितना भी आपका रुका हुआ धन है वो आज आने वाला है। इसी के साथ आय में वृद्धि होने वाली है आज आपकी, और इसके अलावा विरोधी जो है वो सक्रिय होंगे, इसलिए डरने की जरूरत नहीं है। पूरा दिन आपके फेवर में है। विरोधियों पर बस थोड़ा सा ध्यान देना होगा कि वो ज्यादा सक्रिय ना हो, थोड़ा संभल करके आप चलिएगा।
जी।
आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं कर्क राशि वालों की।
जी, कर्क राशि, आज किसी बड़े काम को करने की तीव्र इच्छा जागृत होगी। आर्थिक उन्नति के योग बन रहे हैं। व्यापार लाभदायक रहेगा। कार्यस्थल पर परिवर्तन हो सकता है। कार्य सिद्धि के योग हैं। प्रसन्नता में वृद्धि होगी। मान सम्मान भी मिलेगा।
देखिए, दो बातें आपस में इंटरकनेक्ट कर रही है। यही कि किसी बड़े काम को करने की तीव्र इच्छा जागृत होगी।
जी।
अगर तीव्र इच्छा जागृत हो रही है, अगर वो काम करते हैं तो वो काम आज आपका सफल होगा, क्योंकि दूसरा पॉइंट जो है वो ये है कि कार्य सिद्धि आज आपको मिलने वाली है। जो कार्य आप करेंगे उसमें आपको सिद्धि प्राप्त होगी, जरूर वो कार्य सफल होगा। इसलिए जिस भी काम के लिए मन में इच्छा हो रही है उसे एक बार जरूर करके देख लें, क्योंकि उसमें सफलता मिलने के आज आपको पूरे पूरे चांसेस है। अब आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं सिंह राशि।
जी, सिंह राशि, आज धार्मिक अनुष्ठान में भाग लेने का अवसर प्राप्त होगा। तीर्थ यात्रा की योजना भी बनेगी।
व्यापार व्यवसाय अनुकूल लाभ देगा। निवेश सोच समझकर ही करें। पार्टनरों का सहयोग मिलेगा। थोड़ा दुष्ट जनों यानी जो शत्रु हैं उनसे थोड़ा सा सावधान रहें।
तीर्थ यात्रा की योजना बनेगी, व्यापार व्यवसाय अनुकूल लाभ देने वाला है। आज धार्मिक अनुष्ठान के भी योग बन रहे हैं, भाग लेने में उनमें अवसर प्राप्त होगा, यानी कि कुल मिलाकर के ये जो पूरी राशि है ये आपके फेवर में है।
जी।
तो सिंह राशि वालों की बात कर रहे थे, सिंह राशि वालों के लिए आज का दिन बेहद ही शुभ है। दुष्ट जनों से थोड़ा सा सावधान आपको रहना होगा, विरोधी आज आपको परास्त कर सकते हैं, तो इसलिए थोड़ा ध्यान रखें। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं कन्या राशि वालों की। कन्या राशि वालों के लिए आज का दिन क्या कहता है?
कन्या राशि, आज विवाद हो को बढ़ावा ना दें। चोट और दुर्घटना के प्रति सावधानी रखें। लेन देन में जल्दबाजी ना करें। बनते कामों में विघ्न आ सकता है। चिंता और तनाव बना रहेगा। आप किसी बेकार की बातों की तरफ ध्यान ना दें। फालतू खर्च से बचें।
और फालतू खर्च से आपको बचना होगा, विवाद को बढ़ावा नहीं देना होगा, चोट और दुर्घटना के प्रति सावधान रहे। यानी कि जो आज ये कन्या राशि वाले इन्हें थोड़ा सा संभल करके चलना होगा, क्योंकि जो कुछ पॉइंट्स है वो थोड़ा विचलित करने वाले हैं, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है। एक कॉन्फिडेंस अपने मन में रखिए, हर पॉइंट्स पर संभल करके चलिए। उसके अलावा ये जो पूरा दिन है आपके फेवर में है, इसलिए डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। ये पूरा दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं तुला राशि वालों की। तुला राशि वालों के लिए आज का दिन क्या कहता है?
जी, तुला राशि, कानूनी अड़चने दूर होकर लाभ की स्थिति बनेगी। शत्रु पस्त यानी परास्त होंगे। प्रेम प्रसंग में अनुकूलता दिखाई देती है। व्यापार लाभदायक रहेगा। भाइयों का सहयोग प्राप्त होगा। सभी तरफ से सफलता प्राप्त हो, होगी। ऐश्वर्य के साधनों में वृद्धि होगी।
तो प्रेम प्रसंग में अनुकूलता रहेगी, व्यापार लाभदायक रहेगा, कानूनी अड़चने दूर होने की स्थिति है। इसके अलावा भाइयों का साथ मिलेगा। जब भाइयों का साथ मिलता है, एक स्ट्रेंथ मिलती है, तो आगे बढ़ने की हिम्मत अंदर से आती है। और जो काम हम मन में सोचते हैं हम उसे पूरा मन लगा करके करते हैं, क्योंकि किसी ना किसी के साथ की हमें जरूरत है। और जब भाइयों का साथ मिल जाए तो फिर वो काम जरूर सफल होता है। इसलिए आज का दिन पूरा आपके फेवर में है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों की।
जी, वृश्चिक राशि, किसी व्यक्ति के बहकावे में न आए। स्थायी संपत्ति के काम बड़ा लाभ दे सकते हैं। उन्नति के मार्ग आपके प्राप्त होंगे यानी बनेंगे। बेरोजगारी दूर होगी। समय की अनुकूलता का लाभ लें।
किसी व्यक्ति के बहकावे में ना आए, ये सभी राशियों के लिए सलाह है, लेकिन विशेष सलाह वृश्चिक राशि वालों के लिए कि किसी व्यक्ति के बहकावे में बिल्कुल भी ना आए, अपना दिमाग इस्तेमाल कीजिएगा। अगर कोई भी कुछ कहता है आपको, जरूर उस बात पर दो बार ध्यान दीजिएगा, समझिएगा और फिर आगे बढ़िएगा। इसके अलावा स्थायी संपत्ति के बड़े लाभ होने के अवसर है और इसके अलावा उन्नति के मार्ग प्रशस्त होंगे, उन्नति के मार्ग आज आज आपको मिलने वाले हैं, उस पर आप आगे अग्रसर होने वाले, पूरा दिन आपके फेवर में है। अब बात करते हैं धनु राशि वालों की।
जी, धनुराशि, आज कानूनी अड़चने सामने आ सकती हैं। जोखिम और जैसे जमानत के कार्य हों उनको टाल दें। रचनात्मक कार्य सफल रहेंगे। आ, पार्टी और पिकनिक का आनंद भी प्राप्त होगा। आज मित्रों के साथ समय मनोरंजक व्यतीत होगा। रोजगार भी मिलेगा और कुछ भाग्य उन्नति के योग भी बन रहे हैं।
तो धनु राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है क्योंकि रोजगार के अवसर मिलेंगे। आज के समय में विशेषकर युवा वर्ग जो है परेशान है क्योंकि नौकरी उन्हें नहीं मिल पाती है, लेकिन अगर धनु राशि वाले हैं तो आज का दिन उनके फेवर में है क्योंकि रोजगार उन्हें मिलने वाला है। इसके अलावा कानूनी अड़चने सामने आ सकते, थोड़ा सा संभल करके चलना होगा। कानूनी काम जो है आज हो तो टाल दे, कल कर ले, परसों कर ले, क्योंकि आज कानूनी कामों के लिए आज आपका दिन फेवर में नहीं है। इसके अलावा पूरा दिन आपके फेवर में। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं मकर राशि वालों की। मकर राशि वालों के लिए आज का दिन क्या कहता है?
मकर राशि, आज आपको कोई बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। विवादों को बढ़ावा ना दें, धैर्य रखें। किसी व्यक्ति से कहा सुनी हो सकती है। मेहनत ज्यादा करनी होगी। लाभ का अवसर आज आपके हाथ से छूट सकता है। मानसिक परेशानी रहेगी।
विवाद को बढ़ावा न दे, धैर्य रखे, किसी व्यक्ति से कहा सुनी हो सकती है, मेहनत ज्यादा होगी, मेहनत वैसे भी अगर आप करेंगे तो उसका फल आप ही पाएंगे, किसी और को फल मिलने वाला नहीं है, इसलिए मेहनत मन लगा करके कीजिएगा। पूरा जो फेवर है ये दिन आप ही के फेवर में है, इसलिए घबराने की जरूरत नहीं है। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे कुंभ राशि की।
जी, कुंभ राशि, आज लाभ के अवसर मिलेंगे। मेहनत का फल भी मिलेगा। मान सम्मान की प्राप्ति होती दिखाई देती है। आज मित्रों का सहयोग भी पाएंगे। व्यापार लाभदायक रहेगा। निवेश शुभ रहेगा। ऐश्वर्यों के साधनों पर धन खर्च होगा। भाग्य का साथ रहेगा।
और ये सबसे ज्यादा जरूरी हो जाता है कुंभ राशि वालों के लिए या किसी भी राशि वालों के लिए कि अगर भाग्य साथ में रहेगा तो वो पूरा दिन आपके फेवर में रहेगा। इसलिए कुंभ राशि वालों का जितने भी आज लोग हैं, जितने भी ये दर्शक कार्यक्रम देख रहे हैं, वो खुश हो जाइए अगर वो कुंभ राशि के हैं तो, क्योंकि भाग्य जो है आपके फेवर में है। सबसे आखिर वाली राशि मीन राशि वालों के लिए आज का दिन क्या कहता है?
मीन जी, मीन राशि, आज पुराने मित्रों से मुलाकात हो सकती है। कोई शुभ सूचना मिलेगी। आत्मसम्मान बना रहेगा। कार्य में सफलता मिलेगी। पार्टनरों का सहयोग भी प्राप्त होगा। लाभ में वृद्धि होगी।
आज का दिन सुखपूर्वक पूर्वक व्यतीत होगा।
सुखपूर्वक आज का दिन बीतेगा, कार्य में सफलता मिलेगी, पार्टनरों का सहयोग प्राप्त होगा। मीन राशि वालों के लिए आज का दिन पूरा आपके फेवर में। अब बात कर लेते हैं सीधा आज की सलाह की, क्योंकि ये सलाह जो है वो आपके लिए बेहद ही लाभदायक सिद्ध होने वाली है, इसलिए जरूर ध्यान से सुनेगा। आज हमारे दर्शकों को क्या सलाह देना चाहती हैं आप?
जी, आज हम अंक ज्योतिष से थोड़ा सा जानकारी देंगे कि किस नंबर के लोग किस तरीके के होते हैं। आज हम अंक विद्या के बात करेंगे, जिससे, जिसे न्यूमरोलॉजी भी कहते हैं। इसमें सिर्फ नौ अंक होते हैं। मान लीजिए जैसे किसी व्यक्ति का जन्म की तारीख पंद्रह तारीख है, तो वन प्लस फाइव यानी दोनों मिला के उसको काउंट करेंगे तो छह नंबर बनेगा। तो जातक का मूलांक हुआ छह नंबर। तो आप ऐसे ही अपना मूलांक देख सकते हैं। सभी मूलांक के व्यक्तियों का स्वभाव कैसा होता है, आज हम इस बारे में चर्चा करेंगे। पहला नंबर मूलांक एक। एक मूलांक वालों की इच्छाएं काफी ज्यादा प्रबल होती हैं। वे अपने लक्ष्य के बीच आने वाली सभी अड़चनों को दूर कर लेते हैं और लक्ष्य पाकर ही दम लेते हैं, यानी उनमें कॉन्फिडेंस काफी अच्छा होता है। मूलांक दो। मूलांक दो वाले आत्मविश्वास में से कभी-कभी ज्यादा कमी आ जाती है उनके आत्मविश्वास में, जिसके कारण उन्हें परेशानियां झेलनी पड़ती हैं। मन से ये भावुक होते हैं। मूलांक नंबर तीन। तीन के जो लोग होते हैं विशेष योग्यता रखते हैं, हर काम को अलग ढंग से करना चाहते हैं, कड़ी मेहनत करके अपने लक्ष्य को हासिल भी कर लेते हैं। मूलांक चार वाले किसी मूलांक चार वाले किसी से आसानी से दोस्ती नहीं करते और अगर करते हैं तो पूरी ईमानदारी से इसको निभाते हैं। इसमें इनमें क्रोध ज्यादा होता है, जीवन में संघर्ष ज्यादा करना पड़ता है इन लोगों को। मूलांक पांच। पांच वाले जो व्यक्ति होते हैं काफी बुद्धिमान होते हैं। ये लोग किसी भी काम को जल्दी करना चाहते हैं और उन कामों से बचते हैं जिनमें ज्यादा समय लगता हो। मूलांक छह वाले। मूलांक छह वाले व्यक्ति जो का जो झुकाव होता है अपने जीवन साथी या प्रेम की ओर ज्यादा होता है। ये लोग काफी रोमांटिक होते हैं और जीवन की सुख सुविधाओं के साथ जीना पसंद करते हैं। मूलांक सात। मूलांक सात के जो व्यक्ति होते हैं इन लोगों की जो नेचर होता है वो पेंटिंग, लेखन आदि कल्पनाओं से जुड़ी कार्यों में दिलचस्पी ज्यादा रखते हैं। ये लोग ये लोग अपनी बातों को हर किसी से शेयर नहीं करते हैं। मूलांक आठ। मूलांक आठ वाले स्वभाव से धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं, अपनी जिम्मेदारियों को निर्वाह बखूबी करते हैं, लेकिन जीवन में सभी सुख सुविधा देर से मिलती है इनको, क्योंकि शनि का अंक हो गया। मूलांक नौ। मूलांक नौ वालों को गुस्सा जरा जल्दी आता है, लेकिन जल्दी उतर भी जाता है। ये जिस काम को हाथ में लेते हैं उसे पूरा करके ही छोड़ते हैं। थोड़े जिद्दी स्वभाव के ज्यादा होते हैं ये।
तो जो लोग न्यूमरोलॉजी में विश्वास रखते हैं, क्योंकि ज्योतिष आचार्य क्या कहते हैं ये हम हर रोज आपको बताते हैं, लेकिन आज विशेष आपके लिए लेकर आए थे कि न्यूमरोलॉजी, जिन्हें न्यूमरोलॉजी में सबसे ज्यादा इंटरेस्ट है, जिन्हें जानना है कि उनका जो बर्थडे डेट है उनके हिसाब से उनका क्या कुछ नेचर रहने वाला है, ये हमने आज आपको बताया।
जी थोड़ा छोटा छोटा, नहीं तो बहुत सारी चीजें हैं इसमें, पर शॉर्ट में टाइम की कमी से थोड़ा सा लेके आए थे।
नौ अंक तक बातें होती हैं। हम्म। हम्म, तो जरूर आपने ध्यान दिया होगा, ये सभी बातें ध्यान में रखिएगा और आगे बढ़िएगा, आपका जो जीवन है और भी ज्यादा सार्थक हो जाएगा। जितने भी दर्शक ये कार्यक्रम देख रहे थे उन सभी का शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया अंजू वत्स जी अपना कीमती समय हमें देने के लिए।
नमस्कार।
और कल फिर से हाजिर होंगे इसी कार्यक्रम के साथ और बताएंगे आपका भाग्य, आपका सितारा क्या कुछ कहता है। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।